आज मैं नवंबर्क के लिए संस्क्रित व्याकरण में दूसरे पाठ के साथ उपस्थित हूँ व्यंजन संधी हमारा प्रकरण है और उप्रकरण के अंतरगत हमें देखना है रौ पूर्वस्य रेफस्य लोपह दिर्वस्वरत्वचो तो अब देखना है कि आखिर इसका क्या आथ होता है तो उसी आथ के लिए इतना बताया गया है जिसमें कि पूर्वपद के अंत में रौ रहता है और रौ से पहले कोई हरा स्वस्वर रहता है आप जानते हैं कि हरा स्वस्वर औ, इ, औ, हरा स्वई, हरा स्ववू, और रू, ये रहता है इन में से कोई एक डा सकता है जबकि उत्तर पद के सुरू में, दूसरे पद के सुरू में रौ रहता है जब संधी होती है, तो परिबादन ये होता है कि हरा स्वर जो पूर्व पद में था वह दिर्ग स्वर में बदल जाता है जबकि पूर्व के रौ का लोप हो जाता है इसको हम फिर से समझाने का प्रयास कलते हैं कि यदि पथं पद के अंत में रौ हो एबम रौ से पूर्व कोई हरा सुस्वर इसी प्रकार उत्तर पद के सुरू में रौ हो तो संधी होने पर पूर्व पद का जो हरा सुस्वर है वह दिर्ग स्वर में बदल जाता है अर्थात ओ जो है यह आ में बदल जाता है हरा सुई दिर्ग ई में बदल जाता है हरा सुउ दिर्ग उ में बदल जाता है यदि छोटी री रहती है तो उसे बरी री में बदल जाता है और पूर्व का जो रौ है पहले का जो रौ है वह रौ लुप्त हो जाता है अब आपकी सुग्धा के लिए आपके समथने के लिए हम कुछ उराहरन देते हैं जैसे देखिए पथम पद है नीर और दुतिय पद है रवह अब यहां दोनों पदों में जो परिस्थिती है उसका अध्यम करते हैं तो पथम पद के यंत में रौ हलंत है और रौ हलंत से पूर्व नौ में हर सुई कार है हर सुई है जबकि दूसरे पद के सुरू में रौ है अब यहां जो परिवातन होगा सो हम आपको बता देते हैं सबसे पहला परिवातन होगा कि यह जो हर सुई है यह हर सुई जिर्ग ई में बदल जाए और इस रौ का लोप हो जाए लेकिन अंतिन पद के सुरू का रौ अवस्य रहा अब इस प्रकार करने पर हम देखते हैं कि नौ के साथ जो यहां हर सुई कार था यह जिर्ग ई कार बन जाता है यह रौ हट जाता है और यह रौ रह जाता है सब्द बन जाता है नीरवह रब का अल्थ होता है आवाज और निर्क का कहते हैं अभावह निर्का अल्थ है अभावह अभाव और रब का अल्थ है आवाज तो जहां आवाज का अभाव हो उसी का नाम है नी रवह दूसरा उड़ाहरन लीजिए अंतर जोर राज्यम अब यहां क्या है सो देखते हैं यहां देखना है कि तौ में औकार की मात्रा है पथम पद के अंत में रौ हलंत है दूसरे पद के सुरू में भी रौ है अब क्या होगा जैसा हमने पिछले उड़ाहरन में देखा था इसमें भी हम वैसा ही देखने अर्थात यहां जो ओ है यह ओ आ में बदल जाएगा तो अंत के बदले बन जाएगा अंता समझगा यह हों गया कि तो में जो ओकार की मात्रा थी तो यह ओकार की मात्रा को आकार की मात्रा में बदल दिया गया जिसका रण अंत का परिवलतम अंता में हो गया और इस रो का हो गया लोप लेकिन यह रो तो रहेगा तो सब्द बन जाएगा अंता राज्यम मतलब दो राज्यों के बीज इसी प्रकार हम एक और उदाहरन लेंगे हमारा तीसना उदाहरन है हमारा तीसना उदाहरन है जिसके अंतरगात हम देखते हैं गुरूर जोर रुष्ट हर गुरूगा अर्थ है गुरू और रुष्ट का मतलब होता है नाराज या क्रोधित अब देखिए पथम पद के अंत में रोहलंत है उससे पहले रू है और साथ उसमें हर्ष उ की मात्रा है जबकि दूसरे पद के सुरू में रोह है अब क्या होगा ये हर्ष उ ये बन जाएगा दिर्ग उ में ये रोह जो है इसका लोप हो जाएगा और ये रोह रह जाएगा तो अब क्या हुआ यहाँ जो हर्ष उकार की मात्रा थी रू में अब यहाँ हर्ष उकार के बदले दिर्ग उकार की मात्रा हो जाती है तो गुरू और फिर ये रूष चहा तो बन जाता है गुरू रूष चहा इस प्रकार इन तीनों उडाहरनों में हमने देखा कि यदी प्रथन पद के अंत में रू रहता है रू से पहले कोई हर्ष स्वर होता है और रू के बाद दूसरे पद के सुरू में भी रू रहता है तो पहला परिववतन की हर्ष स्वर दिर्ग स्वर में बदलेगा जिसमें हमने आपको बताया कि O का परिबवतन आ में होगा हरस ए का परिबवतन दिर्व ए में होगा और हरस उ का परिबवतन दिर्व U में एवं पथनपत के अंत का जो रो है इस रो का लोप हो जाएगा बस यही दो परिबवतन होते हैं और संधी हो जाती है That's all